हेलो, कैसे हैं आप सब लोग? I hope all are fine and good. तो देखिए, आज सोमवार का दिन है और आज मेरा व्रत भी है, जैसे कि आपको मेरा टीका देख के लग रहा होगा। सावन के सोमवार चल रहे हैं और मैं सारे ही व्रत रखती हूँ। तो आज व्रत का खाना बनेगा सिंपल, बिना लहसुन प्याज का। तो देखिए मैं आज क्या-क्या बनाती हूँ और कैसे बनता है। तो लेट्स स्टार्ट.
तो इसके लिए हमने दो टमाटर ले लिए हैं और चार आलू लिए हैं और अब हम गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर मैंने कुकर रख दिया है। कुकर में मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल मैं मस्टर्ड यूज़ कर रही हूँ, आपको जो कंफर्टेबल लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हम इस ऑयल को गर्म होने देंगे तब तक जब तक कि इसमें से धुआँ ना निकलने लग जाए, क्योंकि अगर धुआँ नहीं निकलता है और अगर हम कच्चे ऑयल में ही अगर टमाटो डाल देंगे तो क्या होगा, उससे कि स्मेल आने लगेगी ऑयल की सब्जी में, इसलिए वो स्मेल ना आए, इसलिए हम उसे अच्छे से हीट करेंगे। तो हीट करने के लिए थोड़ा सा हम वेट करते हैं। अब देखिए हमारा ऑयल जो है वो अच्छे से हीट हो चुका है और उसका कलर भी आपको चेंज दिखाई दे रहा होगा। पहले डार्क येलो था, अब लाइट येलो हो गया है। तो अब हम इसके बाद इसमें ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा देखिए क्रैकर्स होने तक थोड़ा सा उसका वेट करिएगा, जब तक वो थोड़ा सा चटक ना जाए, और उसे ज़्यादा नहीं जलाना है, नहीं तो वो बिल्कुल काले हो जाएंगे और फिर क्या होगा, सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमें उसे हल्का सा ब्राउन करना है। और जैसे देखिए, जैसे ही हल्का ब्राउन हुआ तो हमने इसमें अपने टमाटोज़ डाल दिए हैं, ठीक है, जो हमने चॉप करके डाले हैं। आप चॉप करके ही डालिएगा क्योंकि इस सब्जी में चॉप करे हुए टमाटोज़ बहुत अच्छे होते हैं और उसकी सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। तो आप इसे चॉप करके डालिएगा। अब देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, और इसे हल्का हल्का मैश करती जाऊंगी। अब मैं इसमें सॉल्ट डाल दूंगी अकॉर्डिंग टू टेस्ट। आप जितना खाते हैं उस हिसाब से आप डाल दीजिए। तो हम लोग थोड़ा सा ठीक ठाक नमक खाते हैं, इसलिए मैं टू स्पून डाल रही हूँ सॉल्ट का। वन स्पून ऑफ कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि ये सब्ज़ी बच्चों ने भी खानी है तो मैं इसे ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाऊंगी, इसलिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है जिससे कि सिर्फ कलर आता है। तो अब वन स्पून ऑफ टर्मरिक इसमें डाल रही हूँ, हल्दी डाल रही हूँ। अब वन स्पून ऑफ धनिया धनिया पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने अपने सारे मसाले डाल दिए हैं। देखिए व्रत का खाना बन रहा है तो और कोई मसाले यूज़ नहीं होते, इसलिए हमने इसमें नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर, जो बेसिक मसाले हैं हर घर में अवेलेबल होते हैं। तो अब हम देखिए इसे अच्छे से मिक्स करते हुए, मैश करते हुए जाएंगे।
और तब तक इसे पकाएँगे जब तक कि इसमें से क्या हो, ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। देखिए, जब तक ऑयल रिलीज़ नहीं होगा दैट मीन्स आपका जो मसाला है वो पका नहीं है और मसाले का पकना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जैसे ही मसाला पक जाता है दैट मीन्स आपकी सब्ज़ी बहुत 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 टेस्टी बनने वाली है। तो हम उसे अच्छे से पकाएँगे। अब देखिए, मेरा ऑयल रिलीज़ हो चुका है तो मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है, इसलिए कि वो नीचे से तली ना लगे, इसलिए अब हम उसे थोड़ा सा और पकाएँगे पाँच मिनट कि उसका ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो जाए और और उसके मसाले बहुत बढ़िया तरीके से पक जाएं। आपको जैसे कि स्क्रीन में दिख रहा होगा कि अब बहुत अच्छे से तेल छूट चुका है, ऑयल रिलीज़ हो गया है। अब देखिए हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है। अब हम इसमें जो हमने आलू काट कर रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे और उसके साइजेस मैंने बड़े रखे हैं। आप अगर छोटे चाहें तो आप छोटे भी रख सकते हैं, लेकिन हम कुकर में बना रहे हैं तो जल्दी गल जाएंगे, इसलिए टेंशन वाली बात नहीं है। आप फटाफट वाला काम करिए तो आलू आप बड़े-बड़े पीसेस में काट कर डाल सकते हैं। अब देखिए मैंने उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और फ्लेम को लो कर दिया है। अब मैं उसे थोड़ा सा पकने दूंगी आलू को, इसलिए कि जितना भी आ, मसाला हमने बनाया है वो सब उसमें एब्जॉर्ब हो जाए, ठीक है। तो हमें उसकी आलू में मसाले की अच्छी सी कोट होने देनी है, इसलिए हम उसको थोड़ा सा पकने देंगे। अब देखिए मैं सब्जी को एक बार चेक कर ले रही हूँ तो वो काफ़ी अच्छे से जो आलू हैं वो मसाले में अच्छे से कोट हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें पानी डालूँगी। तो पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, अगर आप ज़्यादा करी वाली सब्ज़ी पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा पानी डालिए, अगर आप कम और गाढ़ी ग्रेवी वाली पसंद करते हैं तो आप कम पानी डालिएगा। तो मुझे तो ज़्यादा पानी वाली भी पसंद नहीं है और ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं, तो मैं मीडियम स्टेज की बनाऊंगी, इसलिए मैंने दो से तीन गिलास पानी डाला है। और उसके बाद हम इसकी लिड लगा करके इसे बंद कर देंगे। अब हम इसमें चार सीटी आने देंगे और चार सीटी तक वेट करेंगे। तो चलिए अब हम दूसरी तरफ अपनी दूसरी सब्जी की तैयारी करते हैं। तो दूसरी सब्जी मैं बनाने जा रही हूँ जो कि मेरी बनेगी कढ़ाई में। तो सबसे पहले हम उसमें वही सेम मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, ठीक है। मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ हर सब्जी में क्योंकि हमारे घर में वही यूज़ होता है। अब हम ऑयल को हीट होने देंगे अच्छे से, जैसे कि मैं पहले भी कर रही थी। और दूसरी तरफ देखिए हमारे कुकर में सीटी भी आने लग गई है। बस अब कुछ ही देर में हमारी पहली सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो चलिए अब आगे दूसरी सब्ज़ी की प्रोसेस शुरू करते हैं। अब हमारा जो ऑयल है वो काफ़ी अच्छे से हीट हो गया है। तो अब मैंने इसमें दो से तीन लाल मैंने घर पे सुखाई हुई थी वो वो मिर्चों को काट कर इसमें डाल दिया है, क्योंकि ये सब्ज़ी मैं बच्चों के लिए नहीं बना रही हूँ तो थोड़ी सी स्पाइसी बनेगी। और फिर मिर्च को पकने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं अपना जीरा।
आधा चम्मच ज़ीरा डालने के बाद मैंने इसमें आलू, कच्चे आलू काट कर डाल दिए हैं। चार से पाँच छोटे साइजेस में मैंने इसमें आलू काट कर डाल दिए हैं। अब आलू सारे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देने के बाद हाफ़ स्पून ऑफ़ सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे कवर कर देंगे। तब तक, जब तक कि जो आलू हैं वो अच्छे से 90 परसेंट पक ना जाएँ। तो अब देखिए मैंने इसे अच्छे से कवर कर दिया है। तो देखिए अब हमारी जो कुकर में सब्ज़ी बनी थी वो भी रेडी हो चुकी है। तो चलिए देखते हैं कैसी बनी है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितने अच्छे से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो आप इसके जो आलू हैं उन्हें हल्का सा मैश कर लीजिएगा। कुछ आलूओं को मैश कर लीजिएगा और कुछ को ऐसे ही रहने दीजिए। मैश करने से होगा क्या, जो आपकी सब्ज़ी है वो थोड़ा सा उसकी ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत टेस्टी होती है। चलिए अब हम अपनी दूसरी सब्ज़ी की तरफ चलते हैं। इसके आलू पक चुके हैं अच्छे से और इसकी जो शिमला मिर्च है वो हल्की सी रह गई है, हमने पाँच मिनट बाद चेक किया है। तो अब हम इसे दोबारा से पाँच मिनट के लिए और पकाएँगे और फिर हमारी ये सब्ज़ी भी तैयार। तो देखिए मैंने इसे ढक दिया है और पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं और हमारी ये सब्ज़ी भी रेडी हो चुकी है। देखिए कितना अच्छा लग रही है, कितना अच्छा कलर आया है। और मैं अब इसे इसकी फ्लेम बंद कर दूँगी और ये सब्ज़ी भी तैयार। अब मैं बना रही हूँ तीसरी चीज़। तो उसके लिए सबसे पहले मैं दही निकाल रही हूँ। ये जो दही है ये मेरे घर का जमा हुआ है, मैंने ही इसे जमाया है। अगर आप इसकी रेसिपी जानना चाहते हैं कि कैसे मैंने इसे जमाया है इतना अच्छा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं इसकी भी एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो अब हम इसके बाद बूंदी डाल देंगे जो रेडीमेड आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। ये दो तरीके की आती हैं, एक सिंपल में और एक मसाले। तो मैंने पुदीना वाली यूज़ करी है, उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब देखिए इसे मिक्स कर देने के बाद अब मैं इसमें सॉल्ट डालूँगी अकॉर्डिंग टू टेस्ट। मैंने सॉल्ट डाल दिया है। वैसे इसमें सिंपल सॉल्ट की जगह आप ब्लैक सॉल्ट भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। लेकिन मैं व्रत के दिन खाती नहीं हूँ तो इसलिए मैंने इसमें नहीं यूज़ करा है, लेकिन आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इसमें पिंच ऑफ लाल मिर्च डाली है। ये कश्मीरी नहीं है, ये वैसी ही मिर्च है। और मैंने इसे थोड़ा सा डाला है इसलिए कि इसका कलर बहुत अच्छा आ जाए और हल्का सा थोड़ा सा तीखापन स्पाइसीपन आ जाए। अब मैं क्या करूँगी, मैंने तवे में जीरे को अच्छे से भून लिया था और उसे दरदरा पीस लिया है। आप उसे ज़्यादा बारीक मत पीसिएगा, दरदरा ही पीसेगा क्योंकि उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब देखिए मेरा रायता बनके तैयार है, कितना अच्छा लग रहा है, है ना। तो मेरे व्रत का खाना आपने देखा मैंने क्या-क्या बनाया।
तो देखा आपने, मैंने कितनी इजी तरीके से और फटाफट अपने व्रत का खाना बनाया है, क्योंकि व्रत के दिन हम काफ़ी थक जाते हैं और ज़्यादा लंबा प्रोसेस वाला खाना हम बना नहीं पाते। तो मैंने बहुत फटाफट और इजी वे में मैं ये खाना बनाया है। तो आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा जो आज मैंने बनाया है, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका खाना कैसा बना। तो मैंने आज बनाया था आलू टमाटर की सब्ज़ी, आलू शिमला मिर्च की सब्ज़ी, बूंदी का रायता और लच्छा पराठे। तो आप भी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।